नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुकला और आप देख रही हैं बोल्सकाय घरिलू उपचार में आपने फिटकरी का उपयोग होते कई बार देखा होगा लेकिन वास्तु शास्त्र में भी फिटकरी के बहुत से उपयोग है घर में ऐसी कई चीज़े होती हैं जो घरिलू उपायों के साथ साथ वास्तु उपाय के लिए भी बहुत कारगर होती हैं अगर आपके घर या ओफिस में किसी प्रकार का वास्तु दोश है तो उसे दूर करने के लिए आप फिटकरी का उपयोग कर सकते हैं आज ये कटोरी 50 ग्राम फिटकरी लेकर अपने घर या ओफिस के किसी ऐसे कोनी में रख दें जहां किसी और की जल्दी से नजर नहीं जाती हो ये उपाय करने से कई तरह के वास्तु दोशों से होने वाली परिशानियों से आपको छुटकारा मिलेगा और आपके घर में सोक्षान्ती के साथ धन संपदा में भी व्रद्धी होगी ध्यान रहे कि कुछ-कुछ दिनों में जब फिटकरी का रंग बदलने लगे तो उसे नई फिटकरी से बदल दें इसके अलावा अगर सोने से पहले काले कपड़े में फिटकरी बांद कर अपने सिरहाने पर तकीए के नीचे रखेंगे तो बुरे सपने नहीं आते और अग्यात भै से मुक्ती मिलती है तो इस तरह फिटकरी का उपाई करने से आपको इन वास्तू दोश से शुटकारा मिल सकता है इस वीडियो में फिलहाल इतना ही ऐसी ही अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए बोल्सकाई से